हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर एक नए ब्लॉग में। और आज ब्लॉग की शुरुआत कहाँ से हो रही है तो चलिए आपके साथ भी शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, आज है तीन जनवरी और आज है चेतन का बर्थडे। तो इसी के चलते आज हमने छोटी सी पिकनिक मनाई है। और ये पिकनिक मनाई है हमने अपने जहाँ से हम पानी भरते हैं, हमारा जो पनिहार होता है, जहाँ से हम पानी ले जाते हैं ना घर को, वहाँ पर। तो यहीं पे आज खिचड़ी बनाएंगे और यहीं पे जन्मदिन मनाएंगे पानी के पास। और आगे वीडियो में आप देखिएगा। तो खिचड़ी बनाने के लिए ये यहीं पे खिचड़ी बनाएंगे। चूल्हा हमने जला दिया और राजमा, ये काले माँ है इसमें और रोंगी है, ये हमने घर में ही भिगो दी थी सुबह। और इसको डाल दिया हमने एक बड़े पतीले में, क्योंकि हमारे जो पड़ोस के बच्चे हैं ना, तो उनको भी हमने ये खिचड़ी खिलानी है और ख़ुद भी खानी है। तो पानी मैंने इसमें डाल दिया और ये देखिए बिल्कुल भीग चुके हैं। तो इससे क्या होगा, ये ना जल्दी जल्दी बनेंगे हमारे, क्योंकि बाहर खाना तो टेस्टी बनता है पर बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और ये देखिए आग हमने जला दी, पत्थर का चूल्हा बना करके, और आज पत्थर के चूल्हे पे हम बनाएंगे खिचड़ी। और साथ में ये देखिए यहाँ पर है हमारा पानी का, जहाँ से हम पानी ले जाते हैं, पनिहार बोलते हैं हम इसको अपनी भाषा में, गांव की भाषा में। और ये तो मैंने आप लोगों के साथ में बहुत बार शेयर किया हुआ है अपने वीडियो में भी। पतीला हमने चढ़ा दिया और साथ में मेरे साथ में पड़ोसी बच्चे भी है छोटे छोटे, क्योंकि बच्चे मन के सच्चे होते हैं। और इस तरह से हम अपना चेतन का जन्मदिन मनाएंगे। अब हमने इसको उबालना है और नमक और हल्दी हमने इसमें पहले ही डाल दी है, यानी कि जो हमारे उर्द राजमा और हमारे रौंगी है दाल उसमें, क्योंकि नमक डाल के ना फिर ये जल्दी जल्दी गल जाएंगे। और भिगो कर के हमने इनको लाया है घर से। और ये रहा हमारा ढक्कन, पतीले पे हम डाल देंगे ढक्कन और इस पे हम आंच लगाएंगे लकड़ी की, ताकि ये जल्दी जल्दी जल जाए और हमारी जो खिचड़ी है वो तैयार हो जाए। अरे काफ़ी सर्दी और ठंड, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे ना सीलन टाइप का जो इलाका आता है वो है, और धूप यहाँ से जाने वाली है। तो मैंने शॉल को भी ओढ़ लिया है और धाटू भी ओढ़ लिया है और आग जो हमारी है वो पूरी तरह से जल चुकी है। तो जब तक हमारे ये तैयार होता है तब तक मैं आप लोगों से बातें कर लेती हूँ दो मिनट बैठ के। हमारी जो बच्चा पार्टी है ना वो लगी है हमारी हेल्प करने, लकड़ियाँ इकट्ठी करने में। कुछ मैंने खुद लाई है और कुछ ये बच्चे कर रहे हैं। इसमें ना एक भैया का लड़का है और एक वंशु है। चेतन अभी यहाँ पे नहीं है क्योंकि गाय वगैरह भी छोड़ी हुई है हमने। और दुख तो मेरा पहले गया था, कांटा लग गया था मुझे, तीसरी बार लग गया। ये देखिए खून निकल गया है यहाँ पे। कोई बात नहीं, निकल गया तो निकल गया।
वंशु कांटे नहीं चुभते मेरे को, तब ऐसे क्यों फेंक रहा है? घर में तो आग जलाने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और यहाँ पे हमारी जो आग है ना वो बिल्कुल आराम से आसानी से जल गई। और मैंने ना इसमें जलाने के लिए ज़्यादा मेहनत भी नहीं की, माचिस को मैंने लाया हुआ था साथ में, बस एक तीली मैंने माचिस की इसमें डाली, थोड़े से कागज़, और ये आसानी से जल भी गई। तो ये इष्ट देवता की ही कृपा है कुछ जो यहाँ पे आग जल गई, वरना इतनी सर्दी में। और हवा देखिए आप कितनी हवा लगी है, पर फिर भी ये जल गई। ये देखिए खुद ब खुद ही जल रही है अब तो हवा से। हो गया इनका पानी पीने का टाइम और चेतन आ चुका है इनके पास। ये देखिए बकरियां आ चुकी है इधर और हमारा जो पतीला है ना अब वो धीरे धीरे खौल रहा है। ये देखिए उबल चुका है जो हमने इसमें डाला था। तो ये देखिए इसको उबलने में सिर्फ 10 से 15 मिनट लगे, क्योंकि आग ही हमारी इतनी तेज़ जली हुई है, हवा के साथ साथ में ये और भी तेज़ जल रही है। तो इसको ना थोड़ी देर और पका लेते हैं ताकि हमारे जो राजमा और हमारे उर्द है वो अच्छी तरह से जल इसमें जल में घुल जाए और गल जाए। तो थोड़ी देर और पका लेते हैं इसको। बकरियों के बीच में आज खाना बना रहे हैं हम। हाँ क्या चल रही है? आ जाते पीछे कर वंशु पैर अपने थोड़े से।
मम्मी आगे चली।
हमारे जो चावल है वो भी पकने वाले हैं और खिचड़ी हमारी तैयार होने ही वाली है। और आग हमारी जैसी शुरू से जली थी ना वैसी ही जली हुई है। अभी लास्ट हमारा आने वाला है और मुझे लगता है कि इन चावलों से ना ये पतीला भर जाएगा।
मम्मी वो जो ताती ना।
हाँ नहीं नहीं अभी नहीं पहनना इनको, रहने दे अभी।
अभी जो बाबा के नहीं अभी तात।
हाँ और वंश बोल रहा है कि मैं जूते पहन लूँ तो इसकी
अब तो मेरे अब तो मेरे तातों के बूटा।
गर्म हो गए और इसने ना जूते भिगो दिए थे अपने, तो मैंने इसके जूते खिलवा दिए। ऐसा गंदा है, पानी के बीच में खेलने लगा था। तो ये देखिए कितनी परफेक्ट तरीके से बन रही है।
सुन मम्मी सुन मम्मी जी पानी से बीमार होते हैं।
हाँ जी, पानी से बीमार होते तो आप क्यों गए पानी के बीच में? अब नहीं जाना दूसरी बार, सॉरी कर दो।
सॉरी।
हाँ। और फ्रेंड्स अगर यहाँ से मैं व्यू की बात करूँ ना, इवनिंग हो चुकी है, कम से कम चार बज के पंद्रह मिनट हुए। तो ये देखिए इवनिंग व्यू और बहुत ही खूबसूरत सा। ये देखिए यहाँ का जो इस टाइम का जो माहौल है, हमारे यहाँ का वातावरण है। और यहाँ ऊपर जंगल में चर रही है भेड़ और बकरियाँ, जो कि बाहर से लोग चराने आते हैं। तो इनके पास कम से कम सात से आठ सौ के बीच में भेड़ और बकरियाँ हैं। और इन्होंने ना पहले ही अपना बोरिया बिस्तर कहाँ लगाया है, यहाँ पार जैसे लगाया और ये यहाँ पे चरा रहे। पर सूरज भगवान जी जो है तो ऊपर जा चुके हैं छिपने की कगार में, और इसलिए ना कुछ दिखाई नहीं दे रहा है अभी यहाँ से साफ साफ। और ये रहा हमारा यहाँ पे जल देवता। तो आज हम ना जल देवता को ही बुलाने आए हैं, उसको पुकारने आए हैं कि हे जल देवता बारिश कर दीजिए, क्योंकि पहले ना जो बुज़ुर्ग लोग होते थे वो इसी तरह से ना खिचड़ी बनाते थे पानी के पास या कुछ मीठा बनाते थे, और फिर कहते थे कि जब जल देवता को वहाँ पे धूप दीप जला कर के उसका आह्वान किया जाता था और इसका खिचड़ी का नैवेद्य रखा जाता था, यानी कि पुजावे के रूप में, तो बारिश अवश्य हो जाती थी।
मम्मी रोटी वास्ते भूख लगी है।
पहले के ज़माने की बात है फ्रेंड्स, क्योंकि अब तो चलो कलयुग है और कलयुग में बहुत कम ऐसी बातें देखने को मिलती है, पर पहले ऐसी करते थे लोग और जिससे कि बारिश हो जाती थी, ये प्रमाण था। और फिर क्या करते थे लोग, जो भेड़ बकरियां चराते हैं, गाय वगैरह चराते हैं ना, वो लोग आते थे और अपने घर से सब कुछ लेकर के, और फिर इसी तरह से ना पानी के पास वो खिचड़ी या फिर दलिया कुछ भी बनाते थे और अपने देवता का आह्वान करते थे। पर मैंने ये सिर्फ और सिर्फ ये जुराबे पीछे करो यार, तुमने सारी भिगो दी है वंशु ये। <laughs> और मैंने ये जो किया है ना, ये मैंने किया है आज मेरे लिए बहुत ही ख़ास और बहुत ही स्पेशल दिन है, इसलिए मैंने खिचड़ी बना दी जंगल में आकर के पानी के पास।
तकड़ा
और खिचड़ी कैसी बनेगी अभी तो ये खाने के बाद में पता चलेगा। बाकी मैंने सोचा कि क्यों ना पड़ोसियों के बच्चों को दे दिया जाए थोड़ा। आज फ्रेंड्स ये देखिए वंशु की हालत क्या कर दी है इसने, मिट्टी से भी खेल रहा था और कीचड़ के साथ में भी और पानी के साथ में भी, इसका दोनों ही चला था। यही गंदा है तू,
मेरे मुँह कहलाएगा।
गंदा है गंदा। तो फ्रेंड्स आज है तीन जनवरी और दिन है आज मंगलवार।
देखो
तो आ, मैंने ये जो यहाँ पे बनाई है स्पेशल खिचड़ी, ये किसके लिए, अब मैं इसको बताती हूँ आपको कि इसका क्या रीज़न है।
और इधर और
आज तीन जनवरी है और आज के दिन मेरे चेतन का जन्मदिन है और मेरे चेतन की जो ख्वाहिश थी वो थी कि मम्मा घर पे केक काटना है। तो मैंने उसको बोला कि देखो बेटा केक तो हम काट सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं काट सकते, हम घर में केक काट सकते हैं, पर आपको पता है कि इसी महीने में ना जनवरी में ही तीन तीन जन्मदिन पड़ते हैं, यानी कि दो जनवरी को इनके पापा का जन्मदिन था, फिर तीन को चेतन का था और सत्रह जनवरी को वंशु का जन्मदिन है। तो इस तरह से नहीं हो पाता क्योंकि हम लोग नहीं कर पाएंगे इतना। तो मैंने क्या सोचा कि सत्रह जनवरी को वंशु के जन्मदिन के दिन हम केक काटेंगे और बाकी ना हम थोड़ा बहुत जितना हमसे होता है ना ये खिचड़ी बना करके अपने जितने भी हमारे पड़ोसियों के बच्चे हैं उनको ये खिचड़ी खिलाएंगे आज के दिन। तो कैसा लगा मेरा ये प्लान भी और मेरा आइडिया भी, और इसके साथ साथ ना हमारे जल देवता की पूजा भी हो जाएगी। वैसे भी हम यहाँ पे पानी के पास साल में एक बार करते ही है, तो इससे क्या होगा, दो काम हो जाएंगे, एक चेतन के बर्थडे का भी हो जाएगा ये और दूसरा हमारे जल देवता की भी पूजा हो जाएगी। तो इस तरह से मना रहे हैं हम अपने चेतन का जन्मदिन। आप लोग भी ज़रूर बताना कैसा लगा आपको। और खिचड़ी हमारी अब तो तकरीबन तकरीबन बस ये देखिए बनने ही वाली है, तो बन करके मैं इसको आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूंगी बैक कैमरे से। अभी थोड़ा इसको और पका लेते हैं और आंच जो है अब मैंने अब उसको बिल्कुल धीमा धीमा कर दिया है, क्योंकि धीमी आंच पे ये जो लास्ट के चावल है ना, छोटे छोटे चावल है ये, तो ये बिल्कुल अच्छे से पकेंगे। तो कुछ और पका लेंगे और तब की तब देखते हैं कैसी होगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हमने उतार दिया है नीचे और ये पक चुकी है, तैयार हो चुकी है। और खाने के बाद में कुछ एक इसमें एडिट करने को रह गया था, तो वो मैं घर में आकर के एडिट कर रही हूँ। तो सच में बहुत टेस्टी बनी थी। और बस आप सभी लोग मेरे चेतन के लिए खूब सारा आशीर्वाद दीजिएगा और अपनी दुआओं में उसको याद रखिएगा, चेतन को अच्छी सक्सेस मिले। बस यही था मेरी तरफ से एक छोटा सा तोहफ़ा उसके लिए, क्योंकि बच्चों की खुशी में ही मेरी खुशी है, बच्चों से बढ़कर मेरे लिए कुछ भी नहीं है। तो ये थोड़ा सा पार्टी के तौर पे आप रख लीजिए, चाहे जो भी समझिए। फिर मिलते हैं, बाय बाय।